हेलो फ्रेंड्स, मैं रागिनी और आज हम सीखेंगे princess cut blouse की कटिंग और stitching. तो फ्रेंड्स, हर साइज के लिए मैं इसमें स्टेप बाय स्टेप आपको क्लियर करूंगी कि आपको कितने साइज में कितना इंच पे कटिंग करना है, सारा चीज़ क्लियर करूंगी। तो देखिए, अब हम अस्तर को खोलेंगे और यहाँ पर अस्तर को ओपन करके डबल फोल्ड करेंगे। बिल्कुल आसान तरीका बताने वाली हूँ। अगर आप एक बार वीडियो को पूरा देख लेते हैं तो princess cut blouse में कभी भी आपको कंफ्यूजन नहीं होगा। यहाँ पर देखिए, अस्तर को हम डबल फोल्ड कर लिए हैं। बंद भाग मैंने मेरे तरफ रखा है, खुला हुआ भाग आप देख सकते हैं। यहाँ पे सबसे पहले नीचे की साइड से आपको एक इंच मार्जिन ले लेना है। इस तरह से मार्जिन आपको लाइन ड्रॉ कर लेना है। और यहाँ पे फ्रंट पार्ट की कटिंग मैं कर रही हूँ, बैक पार्ट का कटिंग मैं इसमें नहीं बताऊँगी। एक इंच मार्जिन के बाद से आपको जितना लंबाई लेना है ब्लाउज़ का उतना पे मार्क कर लेना है। तो साढ़े चौदह इंच मुझे लेना है और आधा इंच बढ़ा करके हम ऊपर शोल्डर ज्वाइंट के लिए इसको पंद्रह इंच में कर लेंगे। बस आपको एक इंच मार्जिन के बाद टोटल लंबाई को लेना है, फिर उसमें आधा इंच प्लस कर लेना है। यहाँ पर देखिए, शोल्डर ले लेंगे साढ़े पाँच इंच और आर्म होल की लंबाई हम छः इंच में दो पॉइंट कम ले रहे हैं। अगर आप बोट नेक में ब्लाउज बना रहे हैं तो फिर शोल्डर बढ़ा के लीजिएगा। मैं यहाँ पे डीप नेक में बना रही हूँ, यानी बड़ा गला में बना रही हूँ। इस तरह से लाइन को आपस में मिलाने के बाद से यहाँ पे सीने का चौथाई भाग साढ़े नौ इंच और दो इंच मार्जिन का ले लेंगे। फिर साइड में एक इंच एक्स्ट्रा रखेंगे, जो हमारा प्रिंसेस कट ज्वाइंट होता है उसमें दोनों साइड से कपड़ा जाता है, उसके लिए एक्स्ट्रा रख लेंगे। अब नीचे की साइड कमर का चौथाई भाग साढ़े आठ इंच और दो इंच हम कट करके जो प्रिंसेस कट में सेफ देते हैं उसके लिए दो इंच ले लेंगे और दो इंच के बाद डेढ़ इंच हम मार्जिन ले ले रहे हैं। तो इस तरह से आपको अपने साइज के हिसाब से मार्किंग कर लेनी है। और इस तरह से देखिए, फिटिंग वाली लाइन से फिटिंग वाली लाइन से मिला लेंगे और मार्जिन वाली लाइन को मार्जिन वाली लाइन से मिला लेंगे। इस तरह से लाइन को सीधा करने के बाद से अब हम आर्म होल में सेफ दे रहे हैं। आर्म होल में शेप देने के लिए ऊपर से ढाई इंच स्ट्रेट ले लेना है और साइड से एक इंच। अब उसी लाइन को टच करते हुए आपको आपस में मिला लेना है। इस तरह से अब हम इसके ऊपर कटिंग कर लेंगे। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, फ्रंट पार्ट की कटिंग हमारी कंप्लीट हो चुकी है और अब शोल्डर पे कट लगाएंगे और ऊपर से गले की चौड़ाई हम ढाई इंच दो पॉइंट ले रहे हैं और गला का टोटल लंबाई यहाँ पे हम छः इंच में ले रहे हैं। नीचे से गले की चौड़ाई तीन इंच ले लेंगे और इस तरह से लाइन को सीधा कर लेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, इसमें हम राउंड गले का शेप दे रहे हैं। आप अपने पसंद के हिसाब से दूसरा गला का भी शेप इसमें दे सकते हैं।
गले की मार्किंग के बाद से अब आपको यहाँ पर ध्यान देना है कि अड़तीस और छत्तीस साइज में आपको बस्ट पॉइंट लेना है दस इंच पे, यानी जहाँ आपको कप ज्वाइंट करना है उसके लिए दस इंच पे लेना है। और साइड से यहाँ पे हम ले लेंगे चार इंच दो पॉइंट। अगर आप बत्तीस से चौंतीस साइज का बना रहे हैं तो साढ़े तीन इंच लीजिएगा साइड से। फिर एक बार मैं आपको क्लियर कर रही हूँ, ऊपर से दस इंच लेंगे अड़तीस से छत्तीस साइज में, और बत्तीस से चौंतीस में आपको साढ़े नौ लेना है। और नीचे के साइड यहाँ पे हम दो पॉइंट कम करके ले रहे हैं, यहाँ पे चार इंच में दो पॉइंट कम है। अब दो इंच हम ले ले रहे हैं यहाँ पे सेफ देने के लिए। अब देखिए फ्रेंड्स, आपस में इसको मिला लेंगे। इस तरह से पूरे लाइन को टच करते हुए आपको राउंड शेप देते हुए मिला लेना है। आप देख सकते हैं किस तरह से मैं शेप दे रही हूँ, सेम आइडिया से आपको भी कर लेना है। आप किसी भी साइज का बना रहे हैं, अपने साइज के हिसाब से मार्किंग कीजिए। बस बस्ट पॉइंट आपको अच्छे से लेना है और साइड की मार्किंग भी आपको ध्यान से करनी है। अब आधा इंच ऊपर की साइड एक मार्किंग करेंगे और तिरछे में इस लाइन को मिला लेंगे। इधर भी दो पॉइंट तिरछा कर लेंगे और कट कर लेंगे। यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए मार्किंग हमारा कंप्लीट हो गया है। अब इसको कट कर लेते हैं। कटिंग कंप्लीट करने के बाद से फ्रेंड्स देखिए इसमें हमें padded blouse है, यानी कप डालना है, तो उसके लिए दो लेयर अस्तर कट करना है। उसी अस्तर को रख के बिल्कुल उसके बराबर से आपको एक लेयर और अस्तर कट कर लेना है, क्योंकि एक लेयर अस्तर हमारा मेन कपड़े में ज्वाइंट होगा और दूसरा लेयर हमारा नीचे के साइड रहेगा कप डालने के लिए। यहाँ पे मेन कपड़े को डबल फोल्ड कर लिए हैं और बंद भाग की तरफ से बंद भाग को मिलाते हुए इस पर सेट कर लेंगे अस्तर को। और सेट करने के बाद से फ्रेंड्स देखिए मेन कपड़े को आपको आधा इंच बढ़ाते हुए कट करना है, उसको बाद में हम कट करके बराबर कर लेते हैं। आधा इंच मेन कपड़े को बढ़ाते हुए इस तरह से कट कर लेंगे। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स कटिंग हमारा कंप्लीट हो गया है और अब हम इसका स्टिचिंग करके आपको बताएंगे। तो उसके लिए देखिए फ्रेंड्स सबसे पहले हम प्रिंसेस कट वाले पार्ट को, अस्तर वाले पार्ट को मेन कपड़े से पहले ज्वाइंट करेंगे। दोनों प्रिंसेस कट का पार्ट जो है उसको आपस में आपको एक दूसरे के आमने सामने रखने के बाद ही आपको स्टिच करना है। इस तरह से एक लेयर अस्तर हमारा मेन कपड़ा में ज्वाइंट हो जाएगा। कभी भी आप padded blouse बनाएं, कप वाला ब्लाउज बनाएं तो फिर अस्तर उसमें दो लेयर कट करें अगर ऊपर का कपड़ा ज़्यादा हल्का हो तो। इस तरह से देखिए एक्स्ट्रा पार्ट को कट कर लिए हैं और दोनों पार्ट सेम आइडिया से यहाँ पर हम ज्वाइंट करके एक बार आपको चेक कर लेना है। और यहाँ पे जो सेंटर पार्ट है उसको भी लेंगे और सेम आइडिया से बस अस्तर के कॉर्नर पे सिलाई लगा करके मेन कपड़े से ज्वाइंट कर लेना है।
सिलाई जब कभी भी आप लगाएं तो अच्छे से हाथ से आपको फिनिशिंग देते हुए सिलाई लगाना है, कहीं भी कपड़े में सल या क्रीज नहीं आना चाहिए। अब इसमें भी फ्रेंड्स देखिए जो भी एक्स्ट्रा पार्ट है ना इसमें उसको भी कट कर लेंगे, यानी आपको कपड़ा बिल्कुल अस्तर के बराबर से रखना है। चारों तरफ से कपड़े को फिनिशिंग करने के बाद से अब हम इसमें प्रिंसेस कट को ज्वाइंट करेंगे। तो देखिए इस तरह से आपको मिला लेना है किस साइड का कौन है, और ऊपर से देखिए एक चाप कपड़ा आपको मार्जिन में लेते हुए स्टिच करना है। जब कभी भी आप प्रिंसेस कट पार्ट को ज्वाइंट करें तो किसी भी पार्ट को आपको ज़्यादा खींचना नहीं है या फिर ज़्यादा ज़्यादा लूजिंग देना है, अच्छे से मिलाते हुए आपको स्टिच कर लेना है। एक साइड का देखिए हमारा ज्वाइंट हो चुका है। अब हम दूसरे साइड का लेंगे और दूसरे साइड का भी अच्छे से ज्वाइंट कर लेंगे। उसको नीचे से देखिए अच्छे से मिलाते हुए स्टिच कर लेंगे। बस आपको एक चीज़ का ध्यान देना है कि कपड़ा आपको मार्जिन में ज़्यादा नहीं दबाना है। यहाँ पर देखिए दोनों पार्ट हम ज्वाइंट कर लिए हैं और अब हम अस्तर को लेंगे और अस्तर को भी आपको सेम आइडिया से जिस तरह से ऊपर वाले पार्ट को आपको आपस में ज्वाइंट करना बताए हैं, सेम आइडिया से इसको भी ज्वाइंट कर लेना है दोनों साइड। यहाँ पर इसको भी ज़्यादा आपको ना खींचना है ना ज़्यादा लूजिंग देना है, बिल्कुल आराम आराम से दोनों साइड का स्टिच कर लेंगे। अब देखिए फ्रेंड्स इसको उल्टा करेंगे और यहाँ पर हम 10 इंच पे एक बार और अच्छे से मार्किंग कर लेंगे जहाँ हमें कप लगाना है। दोनों साइड बिल्कुल बराबर पर आपको मार्किंग कर लेना है। अगर आप कम साइज का बना रहे हैं 32 से 34 तो आप 9.5 इंच पे यहाँ पे मार्किंग करेंगे, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। और अब हम देखिए मेन कपड़े को लेंगे और उसके सीधे साइड इसको मिलाते हुए रख लेंगे। अस्तर का उल्टा हुआ भाग ऊपर की साइड होना चाहिए। आप देख सकते हैं जो सिलाई हम लगाए हैं पकड़ के वो हमारा ऊपर की साइड है और नीचे की साइड दोनों का सीधा साइड है। इस तरह से आप इसको मिलाते हुए स्टिच कर लेंगे तो फिर इसमें हमें गला पट्टी भी नहीं लगाना पड़ेगा और बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमारा दोनों का गला आपस में सेट हो जाएगा। छोटा छोटा कट लगाएंगे और कट लगाने के बाद से फ्रेंड्स देखिए अस्तर को हम बाहर की साइड कर लिए हैं और इसके ऊपर एक कच्ची सिलाई लगा लेंगे ताकि हमारा गला अच्छे से अंदर की साइड फोल्ड हो जाए। अब हम देखिए अस्तर को अंदर की साइड फोल्ड कर लिए हैं और ऊपर से एक फिनिशिंग की सिलाई लगाएंगे।
यहाँ पे बिल्कुल कॉर्नर पे आपको एक सिलाई लगा लेना है ताकि गला अच्छे से सेट हो जाए। और अब देखिए फ्रेंड्स, साइड से इसको हमें आर्म होल तक ही सेट करना है आपस में दोनों पार्ट को, बस यहीं तक सेट करेंगे, उसके नीचे नहीं करेंगे। दूसरे साइड भी आपको बस आर्म होल को आपस में ज्वाइंट कर लेना है और शोल्डर को, बाकी नीचे के साइड हमारा ओपन रहेगा। अब आपको देखिए फ्रेंड्स, ऊपर वाले लेयर को ऊपर की साइड उठा लेना है और उसके बाद से देखिए यहाँ पे हम कप को लेंगे और कप को लेने के बाद से इसको हम फोल्ड करेंगे और इसका सेंटर पॉइंट निकालेंगे। सेंटर पॉइंट निकालने के बाद से वहाँ पे आपको उंगली से दबाना है और जहाँ आप साढ़े सॉरी दस इंच पे मार्किंग किए थे वहीं पर इसको सेट कर लेना है। एक चीज़ का आपको खास ध्यान रखना है कि अगर आप बत्तीस से चौंतीस साइज का बना रहे हैं तो ऊपर से आपको दस इंच के बजाय नौ, साढ़े नौ इंच मार्किंग करना है, यानी कप को आधा इंच ऊपर की साइड सेट करना है। यहाँ पे हैवी साइज है, उसके लिए मैं यहाँ पे दस इंच पे सेट की हूँ कप को। यहाँ पे देखिए सेम आइडिया से इसको भी हम जहाँ पे दस इंच पे मार्किंग किए थे वहीं पर इसका जो सेंटर पॉइंट है उसको रख के स्टिच कर लेंगे। दोनों साइड कप हमारा बहुत ही इजीली ज्वाइंट हो चुका है, आप देख सकते हैं। और अब हम इसको सेट करने के बाद से अच्छे से ऊपर वाले भाग को सेट करेंगे और आर्म होल के साइड से सिलाई लगाते हुए नीचे के साइड भी स्टिच करेंगे। और देखिए यहाँ पे आपको सिलाई को चेक कर लेना है, दोनों साइड का सिलाई आपका एक पर आना चाहिए। अब इसके बाद से देखिए जो भी भाग थोड़ा सा एक्स्ट्रा दिख रहा है उसको इस तरह से कट करके बराबर कर लेंगे। और बराबर करने के बाद से यहाँ पर अब हम कमर पट्टी ज्वाइंट कर रहे हैं। यहाँ पे डेढ़ इंच चौड़ी पट्टी लेनी है और ऊपर की साइड से ज्वाइंट करके अंदर की साइड फोल्ड कर लेना है। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स हमारा फ्रंट पार्ट कंप्लीट होता है। तो फ्रेंड्स मैं उम्मीद करती हूँ कि बताने का तरीका आप लोग को पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। और मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ऑन कर दें ताकि इसी तरह का वीडियो आप लोगों के पास टाइम टू टाइम पहुंचता रहे। आज के लिए बस इतना।